तुमें ये C&D question पहले वाला वीडियो में रह गया था, इसलिए हम इस वीडियो में ये दुनों question की साथ इस question को solve करेंगे तो question C का solution ऐसे होगा, तो हम लिखेंगे we know that, we know that, हम ये जानते है कि 2.2500 equal to, equal to हम क्या लिख सकते है, 2.25 लिख सकते है तो अभी हम 2.25 का square root find करेंगे, तो 2.25 पहले हम क्या करेंगे, ये तो decimal point है, decimal point की पहले part को कहेंगे integral part, ये होगा decimal part, तो इसको pair करेंगे, decimal point से start करके इसको pair करेंगे, इसको pair करेंगे, इसको pair करने की जोड़ नहीं, क्योंकि ये single number है, pair नहीं हो पाएगा, तो 2 के लिए device करेंगे, one time देंगे, इधर one time देंगे, क्योंकि डिवाइजर और कुइन तुनों सेम होना छे, one one देने से, इधर आएगा one, तो next क्या आएगा, आसमें remain तार होगा, साब स्टेक करने की बाद one आएगा, and इन्टोनों को add करेंगे, तो two होगा, add कर नहीं परेंगा, तो next क्य करेंगे, one को divide नहीं हो पाएगा, two five को नीचे लाएगे, two five, यह decimal point की बाद का जो pair है, उसको जब नीचे लाएगे, तो decimal point को हमें उपर लिखना करेंगा, तो अभी हम one to five को divide करेंगे, अगर one to five को हम five times देंगे, इधर five देंगे और इधर five देंगे, तो five to 25 का five होगा, carry one हो five होगा, five to ten, ten plus two equal तो कितना होगा, twelve होगा, तो इसको सबस्टे करेंगे तो remainder zero आएगा, finally, हमें इसका square root मिलेगा, root over two point two five, अगर हम इधर double zero ही लिख सकते है, क्योंकि इसका equal यह है, तो two point two five double zero equal तो हम लिख सकते है, one point five, यह होगा उसका answer, question d, question d में दिया है, one three four point five six, तो पहले हम इसको pair करेंगे, pair करना बहुत जरूरी है, one three four point five six, decimal point के बाद जो भी number मिलेगा, उसको pair करेंगे, यहां से start करेंगे, यह बन गया, यह pair, और decimal point की पहले जो number है, उसको हम pair करेंगे, इसको right hand side से, left hand side टक pair करेंगे, यह एक pair बनेगा, यह pair नहीं बनेगा, तो हम इसको एसे लिख सकते है, तो one time देंगे, तो इधर भी one होगा, next के आएगा, three four आएगा, इन डोनों को add करेंगे, तो two होगा, next हम two times देंगे, तो जादा हो जाएगा, 34 से, तो one time देंगे, इधर भी one time देंगे, तो one into one equal to one होगा, one into two equal to two होगा, four से one subtract होगा, तो three आएगा, three से two subtract होगा, तो one आएगा, next क्या होगा, is one से is one को add करेंगे, मतलब एसे भी हम समझ सकते हैं, 21 के साथ, यह जो next हमने one दिया था, उसको add करेंगे, तो कितना होगा, 22 होगा, इधर हम लिखेंगे 22, तो 22 के साथ हम क्या करेंगे, अभी 22 से यह divide नहीं हो पाएगा, तो decimal की पीछे का जो pair है, उसको नीचे लाएगे, bring down करके, तो यह decimal point को हमें उपड लिखना पड़ेगा, अभी यह तो 1356 को divide करना है, तो इधर एक number देना पड़ेगा, इधर भी एक number देना पड़ेगा, तो अगर हम इधर 6 देंगे, इधर भी 6 देंगे, तो यह value निकला आएगा, 66 का 6 का 6 आएगा, carry कितना होगा, 3 होगा, next 6 to the 12, 12 plus 3 equal to 15, 15 का 5, carry 1 होगा, and next 6 to the 12, 12 plus 1 equal to 30, जब इ Therefore, root of R 134.56 equal to 11.6, यह हगा उसका answer, question 3, what is the least number that should be subtracted from each of the following numbers in order to obtain a perfect square, also find the square root of the resulting number, तो इन सभी हमें perfect square root find करना है, तो पहले हम क्या करेंगी, यह जो 6750 है, इसका हम long division method से इसका square root निकलने की process करेंगे, जब भी square root निकलेंगे, तो इसमें एक remainder आएगा, remainder को इस number से subtract करेंगे, तभी हमें perfect square number मिल जाएगा, तो उसी perfect square number होगा, resulting number, तो resulting number से हमें next square root find करना है, त process, तो question a को हम s swap करेंगे, 6750, पहले इसको pair करना परेगा, हम right hand side से pair करेंगे, यह बनेगा एक pair, यह बनेगा दूसरा, तो हम 67 को divide करेंगे, डिवाइसर में जो भी number रखेंगे, हम quiten में भी वही number रखेंगे, तो 88 जा, कितना होगा, 64, तो 64 से यह जब substrate होगा, तो value कितना next क्या होगा, 3 को divide नहीं हो पाएगा, तो पीछे का जो pair है उसको निचे लाएगे, अभी 16 की साथ इसको हम कौन सी number से multiply करेंगे, मालो इधर 2 दिया, तो इधर भी 2 देंगे, तो इन दोनों को multiply करेंगे, तो भीलू होगा 3, 2, 4, अभी इनको हम sub stack करेंगे, 2 से जाधा नहीं therefore perfect square number equal to, यह जो number है, 6750 minus, हम remainder को minus करेंगे, तो इन दोनों को जब minus करेंगे, तो उसका total value आएगा 6724, लेकिन according to question में क्या दिया है, question के according हमें इस number को फिर से square root fund करना पड़ेगा, तो हम क्या करेंगे, 6724, फिर से यह दोनों pair होनेगा, तो next हम क्या करेंगे, 8, 8, यह तो easy होगा, 8, 8 पहले दिया होआ है, तो 64 आएगा, तो इन दोनों को जब sub stack करेंगे, 3, 2, 4 आएगा, तो next, sub stack करेंगे बाद 3, 2, 4 आएगा, यह जो 3, 2, 4 है, 3, 2, 4 कब हमें मिला, जब हमने 2 time multiply गया, तो इन दोनों को add करेंगे, तो 16 आएगा 3, 2, 4 आएगा, तो value जब sub stack करेंगे, 0 होगा, डियारबर हम यह कैसेक्ट है, root over 6, 7, 2, 4 equal to 82, यह बनेगा अजका solution, question B, 5, 3, 5, 9, तो pair करेंगे, तो 2 pair हमें मिलेगा, तो पहले हम क्या करेंगे, 5, 3, 5, 9 को divide करेंगे, पहले 5, 3 को divide करेंगे, 7, 7 दा कितना होगा, 49 आएगा, तो 49 को हम 53 से sub stack करेंगे, तो value आएगा 4, यह पीछे का pair को निचे लाएगा, 5, 9, तो अभी इन दोनों को add करेंगे, तो 14 आएगा, तो next 3 time अगर इधर देंगे, 3, 3 जाएगा, 3 into 14 इक्वेल तो हमें मिलेगा, 42, तो next इन दोनों को जब sub stack करेंगे, तो value आएगा 30, यह 30 हमें remainder मिला, therefore here we get the remainder equal to 30, and perfect square number equal to, इस number से 30 को हम sub stack करेंगे, तो 5, 3, 5, 9, minus 30, तो value कितना आएगा, value आएगा 5, 3, 2, 9, तो यह हो गया resulting number, इसको हमें फिर से square root find करना पड़ेगा, square root तो 73 ही होगा, तो इसको बहुत easy होगा, according to question, question के according गया है, 5, 3, 2, 9, यह दोनों pair बनेगा, तो next क्या करेंगे, 7 times देंगे, 7, 7 जा 49 आएगा, 49 जब भी होगा, इनको sub stack करेंगे, तो यह 4 आएगा, 4, 2, 9 होगा, next इनको एद करेंगे, तो 14 आएगा, 3 times देंगे, इधर 3 होगा, 3, 3 equal to 9 होगा, 3 into 14 equal to 42, यह आएगा, sub stack करेंगे, तो 0 होगा, therefore हम कह सेखते हैं, कि root of our 5, 3, 2, 9 equal to 73, यह बनेगा उसका अंचार, question C, 8, 3, double 0, तो यह बनेगा, एक प्यार, यह बनेगा, एक प्यार, तो 8, 3 ठीके यह बहले हम डिवाइद करेंगे, तो 9 into 9 जब करेंगे, तो कितना आएगा, 81 आएगा, तो इसमें वेलो नीचे वेलो आएगा, 2 and double 0, इन दोनों को एद करेंगे, तो 18 आएगा, तो 18 इधर अगर 1 राखेंगे, इधर 1 राखेंगे, तो कितना होगा, 181 आएगा, तो इसका ज वार, यह जो नमबर है, 8, 3, double 0, माइनस 19 करेंगे, तो वेलो कितना मिलेगा, 8, 2, 8, 1, यह होगा, result number, resulting, perfect score number, according to question, question के according हमें, इसको फिर से, squadrified करना बढ़ेगा, 2, 3, 8, 1, यह बनेगा, एक प्यार, यह बनेगा, next प्यार, तो हम 9, 9 जा देंगे, बहुत easy होगा, इससे follow करेंगे, तो easy होगा, 9, 9, 81, तो इहां आएगा, कितना, 181, तो next हम क्या करेंगे, next इंटोनों को add करेंगे, तो 18 होगा, one time देंगे, इधर भी one time होगा, तो 181, तो इंटोनों को subtract करेंगे, तो 0 आएगा, 0 जब भी आएगा, एसे long division method में करने आशे, तो यह बनेगा, इसका square हो, therefore, root over 8, 2, 8, 1, equal to 91, यह बनेगा, इसका answer, question D, 2, 2, 2, 2, and 2, pair करेंगे, तो यह एक pair मनेगा, यह दूसरा pair मनेगा, तो next क्या करेंगे, 22 के लिए divide करेंगे, first pair को हम लेंगे, तो 4, 4 times देंगे, तो कितना होगा, 16 होगा, तो अभी इसको subtract करेंगे, सबस्टेक करेंगे बाद भेलवाएगा, 6, यहांसे 1 केरी होगा, तो 12, 12 से 6 सबस्टेक होगा, तो 6 आएगा, next इस pair को नीचे लाएँगे, अभी हाब क्या करेंगे, इन्दोनों को add करेंगे, add करेंगे बाद भेलवाएगा, 8, तो 7 times देंगे, इधर भी 7 देंगे, तो 7 into 7 equal value कितना आएगा, 49, 49 का 9 होगा, केरी 4 होगा, केरी आएगा 4, and 7, 8 जा 56, 56 plus 4 equal to 60, तो यह बेलेंगा इसका total value, जब हमें इन्दोनों को सबस्टेक करेंगे, तो value आएगा, इससे 1 केरी होगा, तो केरी होने से यह 12 होगा, 9, जब सबस्टेक होगा, 3 आएगा, 1, तो 13 होगा इस तो यह जो number है, 2, 2, and 2, 2, minus 13 करेंगे, तो इसका total value आएगा, 2, 2, 0, 9, तो according to question हमें फिर से इसका square दो निकालना परेगा, 2, 2, 9, 0, 9, यह होगा एक प्यार, यह next प्यार, तो 22 के लिए 4 times ही जाएगा, इससे follow करेंगे हम, तो कितना आएगा, 16, जब ही 16 को सबस्टेक करेंगे तो आएगा, 609, तो 609 हमें इंटो नोप आद करेंगे, तो 8 आएगा, 609 हमें कब मिलेगा, जब 7 ताइम इधर दिया था, तो हमें 609 मिला, तो 7 ताइम इधर देंगे, तो next below मिलेगा 609, तो इसका जो remainder 0 बनेगा, जब ही remainder 0 बनेगा, तो यह square नमबर होगा, therefore, root over 229 equal to 47 question 3e 862, यह pair बनेगा, यह pair नहीं बनेगा, यह singular हैगा, तो हम क्या करेंगे, 2, 2 करेंगे, 2 divisor में, 2 quittent में, तो 2, 2 जा 4 आएगा, next, इसमें sub stack करेंगे, तो 4 आएगा, इस pair को निचे लाएगा, 62 होगा, 2, 2 जा कितना आएगा, 2, 2 को plus करेंगे, तो 4 आएगा, तो 4 प्लास कर नहीं बनेगा, अभी इधर हम 9 राखेंगे, इधर भी 9 राखेंगे, coittent और divisor में, में, सेम होना चाहिए, जब भी 9 से 49 को multiply करेंगे, तो value आएगा, 4, 4, 1, तो इसमें sub stack होगे, remainder आएगा, 1 and 2, मतलब 21 आएगा, here we get the remainder equal to 21, therefore perfect square number equal to 862 minus 21, जब भी 862 से minus 21 करेंगे, तो value आएगा, 8, 4, 1, according to equation, हम क्या करेंगे, 8, 4, 1 को फिर से हम, इसका square root find करेंगे, यह होगे act है, और यह single रहेगा, तो 2 into 2 करेंगे, तो 4 आएगा, तो sub stack करेंगे, तो value क्या आएगा, 4, 4, 1 आएगा, तो इन दोनों को add करेंगे, तो 4 आएगा, तो जब हम इसमें 9 time दिया था, तो 4, 4, 1 निकला आएगा, तो 9 time देंगे, तो 9 time देने से क्या होगा, 4, 4, 1 निकल क्या आएगा, मतलब multiplication value, तो substrate करेंगे तो 0 आएगा, therefore root over 841 equal to 29, 29 होगा उसका आंचा, question 3f, 2616, इसका पहले हम pair करेंगे तो ये बनेगा 1 pair, ये बनेगा 1 pair, so 26 के लिए हम divide करेंगे, तो 5 अगर 5 times देगे, तो 5 5 जा कितना आएगा, 25, तो in message of substrate होगा, तो value आएगा 1, 1, 6 आएगा, तो next इन दोनों को येद करेंगे, तो 10 होगा, इधर 1 देंगे, इधर जी 1 देना पड़ेगा, तो 100, 0, 1 आएगा, next इन दोनों को जब substrate करेंगे, तो value कितना आएगा, 15 आएगा, here we get remainder 15, and perfect square number equal to, 26, 16, minus 15, ऐसे करेंगे, तो 26, 16 से जब हम 15 को substrate करेंगे, तो value आएगा, 26, 1, ये value आएगा, तो according to position क्या दिया है, हमें इसको फिर से, इसका square रोट निकालना है, तो 2, 6, 0, 1, ये बनेगा एक प्यार, ये बनेगा एक प्यार, प्यार को हम कैसे करेंगे, through right hand side to left hand side, एसे करेंगे, ये तो integral part है, integral part को एसे करेंगे, और जो decimal part होगा, उसको हम right hand side, sorry, left hand side to right hand side करेंगे, तो 5, 5 times होगा, 5, 5 करने से 25 आएगा, तो उसको subtract करेंगे, तो 1 आएगा, 101, तो इंटोनों को add करने से भिलो क्या आएगा, इंटोनों को add करने से भिलो आएगा, 10, 1 time देंगे, इधर 1 time देंगे, तो 101 आएगा, सबस्टेक करेंगे, तो 0 आएगा, therefore, root over 2601 इकोएल तो 51, यह बनेगा असका answer.